नमस्ते दोस्तों, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का Times of Light government job YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको data entry operator की भर्ती आई हुई है उसके बारे में आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, इसमें बात करें तो आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। अगर आपने जो है ग्रेजुएशन कर रखा है किसी भी सब्जेक्ट में तो आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इसमें कितनी पोस्ट रहेगी, कौन सी पोस्ट रहने वाली है, कैसे अप्लाई करना है, इसकी सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में डिटेल में बताऊंगा और इसका कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म को और इसमें सैलरी कितनी रहेगी तथा अन्य जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आप तक जॉब की इन्फॉर्मेशन पूरी पहुंच सके। दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस भर्ती की। यह भर्ती जो है national health system resource centre की तरफ से यह भर्ती आई हुई है, जिसमें जो पोस्ट जो रहेगी data entry operator के लिए भर्ती रहने वाली है। इसमें टोटल जो है दो भर्ती रहने वाली है और इसको जो है आप जो है ऑनलाइन मीडियम में अप्लाई कर सकते हैं। मेल फीमेल दोनों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी सैलरी जो रहेगी data entry operator पोस्ट के लिए जो है तीस हज़ार पर मंथ सैलरी रहने वाली है और साथ में जो है पर ईयर जो है इंक्रीज होती रहेगी पंद्रह सौ रुपये। और इसमें जो है कैंडिडेट की एज लिमिट जो है पैंतीस वर्ष रखी गई है अप्लाई करने के लिए। और इसमें जो है फीस वगैरह फ्रेंड्स आपसे एक भी रुपये नहीं मांगा गया है अप्लाई करने के लिए। और इसमें बात करते हैं डिटेल एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इसमें जो है अगर आपने जो है ग्रेजुएशन कर रखा है किसी भी सब्जेक्ट में तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इसमें जो है एक्सपीरियंस की बात करें तो इसमें जो है टू ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है डेटा एंट्री हैंडलिंग से रिलेटेड। और इसमें जो है आप जो है इस फॉर्म को जो है इकतीस मार्च तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, यह जो है फॉर्म पहले से ही स्टार्ट हो चुका है और इसको जो है आप जो इकतीस मार्च तक अप्लाई कर सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है N H S R C India dot O R G पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिए। तो मिलते हैं किसी अन्य भर्ती में। Thank you.